हाई फ्रेंट्स मैं एक बार फिर से आत्रई विश्वास रॉय आपके बीच हाजर हूँ हर बार मैं आती हूँ और आपको कन्विन्स करती हूँ कि नौर्थ इस्ट इंडिया आखिर आपको अपने लाइफ टाइम में एक बार जरूर क्यों आना चाहिए आपको यहाँ के हसीन वादियों के बारे में बताती हूँ यहाँ के खासियतों के बारे में बताती हूँ लेकिन आज मैं इसके उल्टा करूंगी मैं आज आपको बताऊंगी 7 ऐसे रीजन्स जिसे सुनकर आप शायद एक बार सोचिएगा कि क्या मुझे नौर्थ इस्ट इंडिया आना चाहिए हाँ मैं आज आपको बताने वाली हूँ वो सारी रीजन्स जिससे आपको आने से पहले यहाँ पर सोचने की जरूरत है कि क्या आप यहाँ पर फिट बैटते हैं या नहीं तो लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा साथ ही अगर आप इस चानल में नए दर्शक हैं तो सब्सक्राइब बटन पहले दबा दीचिएगा अगर आप एडवेंचर के शौकीन नहीं है और आपको हसीन वादियों में एक होना रास नहीं आता है तो नौर्ट इस्ट इंडिया की ये वादिया आपके लिए नहीं है क्योंकि North East India पर जब आप ट्रावल करते जाएंगे तो हर एक कदम, हर एक मोड पर आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसे देखकर आपकी आँखें खुली की खुली रह सकती हैं यहाँ पर ऐसी कई सारी स्पोर्ट्स हैं जो lifetime experience होंगी पर वो रास्ता thrill से भरा होगा साथ ही अगर आप skyscrapers के दिवाने हैं तो वो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगी पर हाँ आस्मान की उचाई से गिरते हुए ज़रने जरूर दिखेंगे floating lake जरूर दिखेगा और crystal clear lake भी आपको देखने को मिलेगा अगर साफ सफाई की आपके आदत नहीं है और आप अपने आसपास की जगहों को साफ नहीं करते हैं तो north east इंडिया आपके लिए सही नहीं है perfect नहीं है क्योंकि यहाँ के लोग साफ सफाई को लेकर बहुत ज्यादा जागरुख हैं देश ने स्वच्छता अभियान जब चलाना शुरू किया उससे बहुत पहले ही मेगाले का एक गाउं, मैनिलॉंग, एशिया का cleanest village बन चुका था यहाँ पर सडको या फिर पहाडों पर गंदगी फैलाना, सडक किनारे सूसू करना या फिर खाने पीने की packets को फेकना किसी को अच्छा नहीं लगता इस वज़े से आप किसी जंगल में भी बास के बने हुए dust bins आसानी से देख सकेंगे दोस्तों अगर आप night life के शौकीन हैं और आप सुबर जल्दी नहीं उट पाते हैं तो North East India is not your cup of tea क्योंकि North East India में सुबर बहुत जल्दी हो जाता है और अरुनाचल प्रदेश में सुबर तो 4 बचपर 20 मिनित में ही हो जाती है शाम में सूरज डूपता भी बहुत जल्दी है यानि कि early to bed and early to rise यहां की normal lifestyle है night life जैसी चीज यहां पर आपको नहीं मिलेगी North East बांगलादेश के eastern side में पढ़ता है और धाका Indian standard time से आधे घंटे आगे है इस हिसाब से North East IST से एक घंटे आगे होना चाहिए इसलिए time difference आप easily notice कर सकेंगे अगर आप अपने food habits और taste के लिए conservative हैं और जादा experiment नहीं कर सकते तो sorry North East India आपके लिए शायद perfect नहीं होगा क्योंकि यहां के लोग खाने के साथ उसके जाईके में बहुत experiments करना पसंद करते हैं पहाडों पर आपको एक से बढ़कर एक लजीज खाना मिल सकता है जो शायद इंडिया के किसी और कोने में ना मिले पर उसके लिए आपको अपने taste के साथ experiment करना होगा यहां के तीखे मिर्च भूत जोलकिया से लेकर देश के सबसे अच्छे homemade लीकर तक आपको सब कुछ unique मिलेगा साथी मिजोरम और नागा लैंड में generally लोग सिर्फ दो टाइम का खाना खाते हैं सुबा और रात वहाँ lunch का concept common नहीं है हो सकता है कि आप बहुत cool type के होंगे और बोलने के वक्त आपके मुँसे यूँ ही slang निकल जाता है automatically या फिर कुछ लोगों की accent ही ऐसी हो जाती है तुम आप कीजेगा North East India ऐसे लोगों का accept नहीं करता और उन्हें देकर खुछ भी नहीं होता क्योंकि यहां के लोग language wise बहुत सोबर हैं इंडिया के नक्षे पर इसे एक अलग जगर जरूर समझा जाता है पर यकीन मानिए बहुत से दूसरे जगर के लोगों के comparison में North East के लोग ज्यादा polite और well behaved होते हैं साथ ही यहां पर आकर आप लोगों को चिंकी या फिर हाका नूडल्स या फिर चाइनीज बोले तो शायद आपको यहां आने का प्लान ड्रॉप करना चाहिए क्योंकि यहां के लोग इंडिया के ही हैं और ऐसी बाते सुनना पसंद नहीं करते दोस्तों अगर आपकी लाइफ पूरी तरह से प्लास्टिक कार्ड्स पर निर्भर है तो माप कीजिएगा यह नौर्ट इस्ट इंडिया आपके लिए सही जगा साबित नहीं हो सकती है क्योंकि पहाड़ों पर ऐसे भी क्रेडिट और डिबिट कार्ड्स का सूचना बेमानी हो जाती है वैसे ATM से कैश जरूर लिक लेंगे लेकिन जबी भी आप किसी आउटलेट्स में जाएंगे तो ज्यादतर आउटलेट्स कैश ही एक्सेप्ट करते हैं कार्ड्स नहीं साथ ही आपको बहुत सारे ऐसे शॉप्स भी मिल जाएंगे जहाँ पर शॉप्स तो होंगे लेकिन शॉप्कीपर नहीं होगा तो आपको वहाँ पर कैश डिपोजिट करते हैं खुदी चले जाना होगा ऐसे में सोचिए एक क्रेडिट कार्ड का यहाँ क्या काम दोस्तों अगर आप नौर्थीस्ट इंडिया को लेकर पहले से ही पूर्वा ग्रह से बीमार हैं तो फिर आपको नौर्थीस्ट इंडिया रास नहीं आने वाला है क्योंकि यहाँ के ट्राइबल्स आपको परिशान नहीं करेंगे यहाँ पर हर जगा लोग कीडे मकॉडे नहीं खाएंगे उग्रवादी आपको जगा जगा पर नहीं दिखाई देंगे साथ ही साथ डौगी खाते हुए लोग भी आपको नजर नहीं आएंगे आपको नदी के बीच में आईलैंड तक पर रहने को होटेल्स मिल जाएंगे पहाडों के बीच में सडक दिख जाएगी कदम कदम पर अनूठी कला दिखेगी और ज्यादतर जगों की खुबसूरती में खो जाने का डर रहेगा तो फ्रेंड्स अगर इन में से आपकी भी कोई आदत ऐसी है तो आपको नौर्ट इस्ट में आने से पहले सोचना जरूर होगा लेकिन हाँ अगर आप खाने के शौकीन हैं हसीनवादियों के दिवाने हैं साथ ही आपको दूसरे कल्चर्स दूसरे ट्रडीशन्स भाते हैं लुभाते हैं तो नौर्ट इस्ट इंडिया जरूर आपका इंतजार कर रहा है आएगा जरूर बाबाई